Good morning everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी एक्सरसाइज 9.5 क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में कौन सी आइडेंटिटी आपने यूज़ करनी है, ध्यान से देखना बेटा। फर्स्ट टर्म दोनों की सेम और लास्ट वाली टर्म दोनों की क्या हो, डिफरेंट। ये आइडेंटिटी हम कब अप्लाई करेंगे, जब दोनों ब्रैकेट्स की जो फर्स्ट टर्म है वो क्या हो, सेम, और जो लास्ट टर्म है वो क्या हो, डिफरेंट। तो कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करोगे, एक्स स्क्वायर यानी कि फर्स्ट टर्म का स्क्वायर प्लस दोनों की लास्ट टर्म को क्या कर दो, प्लस, और साथ में फर्स्ट टर्म प्लस दोनों की लास्ट टर्म को क्या कर दो, मल्टीप्लाई। तो आते हैं आपके फर्स्ट पार्ट पे। फर्स्ट पार्ट में देखो अगर मैं कंपेयर करूं तो ध्यान से देखो, जहां x था वहां x है, x की जगह पे तो x ही है, और a की जगह पे क्या है थ्री, b की जगह पे क्या है सेवन। कर दो इसमें पुट, x की जगह पे x तो x का square plus a into b, a plus b यानी कि सेवन प्लस थ्री साथ में x plus seven into three. Clear? तो क्या बन गया, x square plus seven plus three ten, ten के साथ में x plus seven three से ट्वेंटी वन। तो ये आपका क्या बन गया answer. Now move to our second part. Second part में क्या दिया हुआ है देखो, कंपेयर करो, यहाँ फोर एक्स यहाँ एक्स, ए की जगह पे फाइव, बी की जगह पे वन, तो क्या लिख दोगे, x is equal to four x, x is equal to four x, a is equal to five and b is equal to one. कर दो फॉर्मूले में पुट। क्या है formula, x square, x square यानी कि four x whole square plus a क्या है फाइव प्लस बी क्या है वन इंटू एक्स, एक्स की जगह पे क्या है four x plus five into one, five into one. तो इसका स्क्वायर फोर फोर का स्क्वायर सिक्सटीन साथ में x square plus five plus one six and six four ज़ा ट्वेंटी फोर एक्स प्लस फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये आपका क्या हो गया बेटा यहाँ से answer. Now move to our part number three. Part number three में अगर मैं बात करूं तो x को क्या दिया हुआ है, सबसे पहले कंपेयर ही करना है, ध्यान से देखना बेटा। x की जगह पे क्या दिया हुआ है four x, part number three. x को क्या दिया हुआ है फोर एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ प्लस यहाँ माइनस, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, जब भी ऐसी कंडीशन हो, फॉर्मूले में प्लस हो यहाँ माइनस हो, तो आपने विद साइन वैल्यू उठानी है। साइन कैसा है माइनस, तो ए की वैल्यू क्या आ गई माइनस फाइव, बी की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन। मैंने क्या बोला, जब एक प्लस है और एक माइनस, तो आपने क्या करना है, विद सेम आपने वैल्यू, विद साइन आपने वैल्यू उठानी है। अगर वहाँ भी प्लस है वहाँ भी प्लस है तो कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ भी माइनस है वहाँ भी माइनस है कोई दिक्कत नहीं है। जब वहाँ प्लस है यहाँ माइनस है तो आपने विद साइन वैल्यू उठानी है। तो वैल्यू कर दूँ पुट, यहाँ से क्या आ गया फोर एक्स स्क्वायर प्लस ए की जगह पे माइनस फाइव, बी की जगह पे प्लस माइनस माइनस और साथ में फोर एक्स, यहाँ पे plus minus five into minus one. अब देखो फोर फोर ज़ा sixteen, sixteen x square plus minus का फाइव माइनस का वन माइनस का सिक्स और minus six into four twenty four plus minus minus तो twenty four x minus minus plus five one ज़ा फाइव तो plus five. This is your answer. Clear? Now move to our next part, part number four. क्या कह रहा है देखो, अगर कंपेयर करूं तो दिस इज योर एक्स, ठीक है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर एक्स। ए की वैल्यू यहाँ पे देखो ये भी प्लस ये भी प्लस, तो मेरे को साइन उठाने की जरूरत नहीं है। बी की वैल्यू यहाँ माइनस यहाँ प्लस, तो उठाने की जरूरत है, क्या आ गया माइनस वन, कर दो वैल्यू पुट। तो यहाँ से क्या आया four x whole square plus five plus minus minus one into four x plus five into minus one. तो फोर फोर ज़ा sixteen, sixteen x square plus five में से वन गया फोर, फोर फोर ज़ा sixteen, sixteen x plus minus minus five one ज़ा फाइव। तो आंसर कितना आ गया sixteen x square plus sixteen minus five. Clear? Now move to our next part, part number five. Part number five, five में देखो बेटा आपको क्या दिया हुआ है, अगर मैं कंपेयर करूं तो x की वैल्यू टू एक्स, यहाँ पे भी देखो टू एक्स, और ये क्या है a, ये आपका क्या है b। तो x is equal to two x and a is equal to five y and b is equal to three y. कर दो वैल्यूज पुट, कितना आ गया यहाँ से x की वैल्यू टू एक्स, x की वैल्यू कितनी है टू एक्स, तो x का square two x whole square plus five y plus three y into साथ में two x plus a into b यानी कि two x into three y. कर दो वैल्यू, टू एक्स नहीं बेटा फाइव वाई, क्योंकि ए की वैल्यू क्या है फाइव वाई, कर दो। तो यहाँ से टू टू ज़ा four, four x square plus five y plus three y eight y, eight y plus in eight y into two x, तो कितना आ गया यहाँ से टू एट ज़ा सिक्सटीन साथ में एक्स और y plus five three ज़ा fifteen y into y y square. तो ये आपका क्या आ गया answer. Now move to our next part. अगर नेक्स्ट पार्ट में मैं कंपेयर करूं तो ए की वैल्यू क्या है टू ए स्क्वायर, तो ए की एक्स की वैल्यू कितनी है टू ए स्क्वायर, ए की वैल्यू कितनी है नाइन और बी की वैल्यू कितनी है फाइव। कर दो वैल्यूज पुट, एक्स स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर यानी कि टू ए स्क्वायर का square plus nine plus five into x की जगह पे two a square plus nine into five. तो कितना बन गया यहाँ से टू टू ज़ा फोर और ए की पावर टू और उसकी भी पावर टू, टू टू ज़ा फोर प्लस नाइन फाइव ज़ा sorry nine plus five fourteen, fourteen into two twenty eight, a square plus nine five ज़ा फोर्टी फाइव। तो कितना आ गया, four a power four plus twenty eight a square plus forty five. Clear. Now move to our next और last part of this question. आते हैं आपके लास्ट पार्ट पे। लास्ट पार्ट आपका क्या कह रहा है, देखो X Y Z minus four, X Y Z minus two. तो यहाँ से देखो बेटा, ये वैल्यू किसकी है, एक्स की, ये वैल्यू किसकी है, ए की, ये वाली वैल्यू किसकी है, बी की। क्योंकि यहाँ प्लस है यहाँ माइनस, तो अल्टरनेट साइन उठाओगे तो क्या आ गया, x is equal to X Y Z, A is equal to minus four, B is equal to minus two. कर दो वैल्यूज पुट, क्या बना, X Y Z whole square plus minus four plus minus minus two, X Y Z plus minus four into minus two. Square करोगे तो X square Y square Z square plus minus के फोर माइनस के टू माइनस के सिक्स, मल्टीप्लाई करूंगी तो plus minus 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 six X Y Z minus minus plus four two ज़ा एट। तो आंसर कितना आ गया, X square Y square Z square minus six X Y Z और प्लस एट। तो ये था बेटा आपका question number second, and I hope समझ आएगा आइडेंटिटी में कंपेयर कैसे करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए like subscribe share and thank you.